प्रश्न चौदह का दूसरा, जांच कीजिए कि x प्लस दो बहुपदों एक्स क्यूब प्लस तीन एक्स स्क्वायर प्लस पाँच एक्स प्लस छः और दो एक्स प्लस चार का एक गुणनखंड है या नहीं। तो सबसे पहले लिखेंगे माना पी एक्स बराबर, माना पी एक्स बराबर एक्स क्यूब प्लस तीन एक्स स्क्वायर प्लस पाँच एक्स प्लस छः प्लस पाँच एक्स प्लस छः, कॉमा देंगे यहाँ पे। तो हम क्या मान लेंगे, पी एक्स बराबर एक्स क्यूब प्लस तीन एक्स स्क्वायर प्लस पाँच एक्स प्लस छः कॉमा एफ एक्स बराबर, अब हम एफ एक्स बराबर मान लेंगे दो एक्स प्लस चार, दो एक्स प्लस चार कॉमा देंगे और जी एक्स बराबर एक्स प्लस दो, एक्स प्लस दो। इस तरह हम तीनों को मान लेंगे, यानी पी एक्स से एक्स क्यूब प्लस तीन एक्स स्क्वायर प्लस पाँच एक्स प्लस छः को मान लेंगे और एफ एक्स बराबर दो एक्स प्लस चार को मान लेंगे और जी एक्स बराबर एक्स प्लस दो। तो कह रहा है कि जांच कीजिए कि एक्स प्लस दो, एक्स प्लस दो इन दोनों का गुणनखंड है कि नहीं। देखिए एक्स प्लस दो पी एक्स और एफ एक्स का गुणनखंड है कि नहीं, यानी एक्स प्लस दो को जांच करना है कि दो एक्स प्लस चार और एक्स क्यूब प्लस तीन एक्स स्क्वायर प्लस पाँच एक्स प्लस छः का गुणनखंड है कि नहीं, यानी ये जो है एक्स प्लस दो इन दोनों का गुणनखंड है कि नहीं, ये जांच करना है। तो लिखेंगे यहाँ पे हल में, तो एक्स प्लस दो को जांच करना है, यानी जी एक्स, एफ एक्स और पी एक्स का गुणनखंड है कि नहीं, ये जांच करना है। तो देखिए हल में लिखेंगे, तो सबसे पहले क्या करेंगे, किसको जांच करना है, एक्स प्लस दो का, इन दोनों का गुणनखंड है कि नहीं। तो देखिए सबसे पहले जी एक्स का हम शून्य ज्ञात कर लेंगे, तो लिखेंगे, तो जी एक्स का शून्य ज्ञात करने के लिए जी एक्स बराबर शून्य लिख लेंगे। तो जी एक्स बराबर क्या है, एक्स प्लस दो, तो एक्स प्लस दो बराबर शून्य लिख लेंगे, क्योंकि हमें इसका शून्य ज्ञात करना है, यानी एक्स प्लस दो का शून्य ज्ञात करना है। तो एक्स प्लस दो बराबर शून्य लिख लेंगे, तो एक्स बराबर कितना आ जाएगा, एक्स बराबर आ जाएगा, अब एक्स प्लस दो बराबर शून्य, तो एक्स बराबर, अब दो को बायां से दायां तरफ ले जाएंगे तो माइनस दो हो जाएगा, यानी x बराबर माइनस दो, ठीक है। तो जी एक्स का शून्यक क्या आ गया, माइनस दो, यानी x प्लस दो का शून्यक हो गया माइनस दो, क्योंकि x के जगह पे माइनस दो रखेंगे तो माइनस दो प्लस दो क्या हो जाएगा, शून्य। तो इस तरह पहले हम शून्यक ज्ञात कर लेंगे, ठीक है, x प्लस दो का। अब अब एफ एक्स, अब देखिए पहले हम पी एक्स ले लेते हैं, ठीक है, पी एक्स ले लेते हैं, उसके बाद एफ एक्स लेंगे। तो पी एक्स बराबर, पी एक्स बराबर कितना है, एक्स क्यू प्लस तीन एक्स स्क्वायर प्लस पाँच एक्स प्लस छः, ये है पी एक्स बराबर, ठीक है। पी एक्स बराबर है एक्स क्यू प्लस तीन एक्स स्क्वायर प्लस पाँच एक्स प्लस छः। तो एक्स बराबर कितना आया है, माइनस दो, तो हम एक्स के जगह पे माइनस दो रखेंगे क्योंकि एक्स बराबर माइनस दो आया है। तो p माइनस दो यानी x के जगह पे क्या रखेंगे, माइनस दो, तो p माइनस दो बराबर क्या हो जाएगा, एक्स क्यू है यानी माइनस दो का क्यू प्लस तीन गुना, अब x के x बराबर कितना है, माइनस दो, यानी तीन गुना माइनस दो का घात दो प्लस पाँच गुना माइनस दो और प्लस छः, इस तरह लिख लेंगे। अब माइनस दो का घात तीन, तो माइनस दो का घात तीन क्या हो जाएगा, तो माइनस दो का घात तीन क्या हो जाएगा, तो माइनस दो पे घात में क्या है, विषम संख्या है, तीन क्या है, विषम संख्या है, तो माइनस में ही उत्तर आएगा। अब दो का घन यानी दो दूना चार, चार दूना आठ, यानी माइनस आठ हो जाएगा। अब प्लस तीन लिख लेंगे गुना माइनस दो पे घात में सम संख्या है, दो क्या है, सम संख्या, तो प्लस में उत्तर आएगा, तो दो का घात दो क्या हो जाएगा, चार, यानी माइनस दो का वर्ग हो जाएगा चार। अब प्लस माइनस क्या होगा, माइनस, तो पाँच दूना दस यानी माइनस दस प्लस छः, इस तरह लिख लेंगे। अब माइनस आठ इसको गुना करेंगे तो चार तिया बारह माइनस दस प्लस छः, इस तरह लिख लेंगे। तो कितना आ गया, तो प्लस प्लस वाले को जोड़ लेंगे तो बारह छः अठारह, देखिए बारह और छः अठारह, माइनस आठ माइनस दस कितना हो गया, माइनस अठारह, तो अठारह माइनस अठारह कितना हो जाएगा, शून्य, अठारह माइनस अठारह शून्य। तो तो शेषफल शून्य आ गया है, इसका मतलब है कि जी एक्स जो है पी एक्स का गुणनखंड है, ठीक है। इसका मतलब है कि जी एक्स पी एक्स का गुणनखंड है। अब, अब लिखेंगे एफ एक्स, एफ एक्स बराबर कितना है, तो एफ एक्स बराबर है दो एक्स प्लस चार। देखिए एफ एक्स बराबर कितना है, दो एक्स प्लस चार, और एक्स बराबर कितना आया है, माइनस दो। तो अब इसमें हम एक्स जहाँ जहाँ पे है वहाँ पे माइनस दो रखेंगे। तो एफ एक्स बराबर दो एक्स प्लस चार, तो एक्स बराबर कितना आया था, माइनस दो, यानी एफ माइनस दो रखेंगे। एक्स के जगह पे क्या रखेंगे, माइनस दो, बराबर क्या हो जाएगा, दो गुना एक्स के जगह पे माइनस दो रखेंगे प्लस चार। तो दो गुना माइनस दो क्या हो जाएगा, माइनस चार प्लस चार, तो माइनस चार प्लस चार हो जाएगा शून्य। क्या हो जाएगा, शून्य। तो देखिए इसमें भी शेषफल शून्य आ गया है। तो लिखेंगे अतः, अतः एक्स प्लस दो, एक्स प्लस दो बहुपदों, एक्स प्लस दो बहुपदों एक्स क्यूब प्लस तीन एक्स स्क्वायर प्लस पाँच एक्स प्लस छः और, और दो एक्स प्लस चार, चार का एक गुणनखंड है, का एक गुणनखंड है। तो एक्स प्लस दो जो है एक्स क्यूब प्लस तीन एक्स स्क्वायर प्लस पाँच एक्स प्लस छः और दो एक्स प्लस चार का एक गुणनखंड है, क्योंकि शेषफल शून्य आ गया है। देखिए दोनों में एक्स प्लस दो का शून्यक को रखने पर एक्स के जगह पे क्या आ गया है, शेषफल शून्य आ गया है। तो इसका मतलब हुआ कि एक्स प्लस दो जो है इन दोनों का गुणनखंड है। तो इस तरह से हम इसको हल करेंगे।
प्रश्न चौदह का तीसरा, जांच कीजिए कि बहुपद क्यू टी बराबर चार टी का घात तीन प्लस चार T square minus T minus एक टू टी प्लस एक का गुणज है। तो तो क्यू टी किसका गुणज जांच करना है, तो क्यू टी बराबर चार टी का घात तीन, तो क्यू टी कितना है, चार टी का घात तीन प्लस चार T square minus T minus एक टू टी प्लस एक का गुणज है, यानी टू टी प्लस एक का गुणज जांच करना है। तो देखिए, तो टू टी प्लस एक, टू टी प्लस एक का गुणज है, ये जांच करना है। तो टू टी प्लस एक हम लिख लेंगे, तो टू टी प्लस एक का हम शून्यक सबसे पहले ज्ञात कर लेंगे। तो टू टी प्लस एक का शून्यक ज्ञात करने के लिए टू टी प्लस एक बराबर शून्य लिख लेंगे। तो टू टी बराबर कितना हो जाएगा, टू टी बराबर हो जाएगा माइनस एक, और टी बराबर कितना हो जाएगा, टी बराबर हो जाएगा माइनस एक बटा दो। तो टू टी प्लस एक का शून्य क्या आ गया, माइनस एक बटा दो, ठीक है। टू टी प्लस एक का शून्य का आ गया माइनस एक बटा दो, यानी टी बराबर आ गया माइनस एक बटा दो। अब अब लिखेंगे, अब क्या दिया हुआ है, क्यू टी। देखिए क्यू टी बराबर, क्यू टी बराबर कितना दिया हुआ है, चार टी का घात तीन प्लस चार टी का घात दो माइनस टी माइनस एक, ये दिया हुआ है क्यू टी बराबर। तो देखिए क्यू टी बराबर इतना दिया हुआ है, तो टी बराबर हम कितना लेके आ गए हैं, जिसका गुणज चेक करना है, यानी जिसका गुणज जांच करना है यानी टू टी प्लस एक का गुणज है कि नहीं ये जांच करना है। तो टी बराबर कितना लाए हैं टू टी प्लस एक से, तो टू टी प्लस एक से यानी टू टी प्लस एक का शून्य क्या आ गया माइनस एक बटा दो, तो टी बराबर कितना है माइनस एक बटा दो। अब जहाँ जहाँ पे टी है वहाँ पे क्या रखेंगे माइनस एक बटा दो रखेंगे, तो लिखेंगे अतः Q माइनस एक बटा दो माइनस एक बटा दो, यानी टी के जगह पे क्या रखेंगे माइनस एक बटा दो, तो Q माइनस एक बटा दो बराबर चार गुना माइनस एक बटा दो का घात तीन प्लस चार गुना माइनस एक बटा दो का घात दो माइनस माइनस एक बटा दो माइनस एक, नीचे लिख लेते हैं माइनस एक। तो देखिए यहाँ पे क्या है चार टी का घात तीन, तो चार गुना माइनस एक बटा दो का घात तीन लिखेंगे प्लस चार टी स्क्वायर है यानी चार गुना माइनस एक बटा दो का घात दो माइनस टी है, तो माइनस टी के टी बराबर कितना है माइनस एक बटा दो, तो यहाँ पे माइनस एक बटा दो लिख लेंगे टी के जगह पे, और फिर माइनस एक है तो माइनस एक को हम नीचे लिख लिए हैं क्योंकि इधर जगह नहीं है, इस तरह इसको लिख लेंगे। अब यहाँ पे लिखेंगे बराबर, अब देखिए चार गुना, अब माइनस एक बटा दो पे घात तीन है यानी घात में विषम संख्या है तो माइनस में ही उत्तर आएगा, तो एक का घन एक हो जाएगा बटा दो का घन यानी दो गुना दो चार और चार दूना आठ, तो दो का घन आठ हो जाएगा यानी माइनस एक बटा आठ लिख देंगे प्लस चार गुना, अब माइनस एक बटा दो पे घात दो है यानी घात में सम संख्या है, दो क्या है सम संख्या, तो प्लस में उत्तर आएगा, तो एक बटा दो का वर्ग, तो एक का वर्ग एक हो जाएगा बटा दो का वर्ग यानी दो दूना चार। अब माइनस माइनस कोष्टक हटाएंगे तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, तो प्लस एक बटा दो लिख लेंगे और फिर माइनस एक को यहाँ पे लिख लेंगे, इस तरह हम इसको लिख लेंगे। अब देखिए गुना में है तो चार दूना आठ काट लेंगे क्योंकि गुना में है, यहाँ भी गुना में है, चार गुना एक बटा चार है तो चार से चार काट लेंगे, क्या बच गया तो बच गया माइनस एक प्लस एक प्लस एक माइनस एक, इस तरह लिख लेंगे तो कितना आ जाएगा। देखिए एक प्लस एक जो प्लस में है उसको जोड़ लेंगे तो एक प्लस एक दो हो गया, माइनस एक माइनस एक माइनस दो हो गया, यानी कितना आ गया शून्य आ गया। तो देखिए शेषफल शून्य आ गया है, शेषफल शून्य आ गया है, तो इसका मतलब हुआ, तो लिखेंगे अतः, अतः चार टी चार टी का घात तीन, चार टी का घात तीन प्लस चार T square minus T minus एक, कॉमा देंगे, टू टी प्लस एक, टू टी प्लस एक का गुणज है, गुणज है। तो जब शेषफल शून्य आ गया है तो इसका मतलब क्या हुआ कि चार टी का घात तीन प्लस चार T square minus T minus एक, टू टी प्लस एक का गुणज है। ठीक है, तो शेषफल शून्य आ गया इसलिए गुणज है। अगर शेषफल शून्य नहीं आता तो हम लिखते कि गुणज नहीं है। अगर शेषफल शून्य नहीं आता तो क्या लिखते कि ये गुणज नहीं है इसका, टू टी प्लस एक का। तो इस तरह इसको हल करेंगे।